तो क्या आप भी इस फोन को लेना चाह रहे हैं Samsung Galaxy S21 FE? आखिर इस फोन में ऐसा क्या है, बहुत सारे लोग इसको परचेस कर चुके हैं। सो इसकी हम असलियत जाने तो ये जो फोन लॉन्च हुआ था वो 50 से साठ हजार के बीच लॉन्च हुआ था। सो अभी इसकी प्राइस है बत्तीस ट्रिपल नाइन। तो आखिर इस प्राइस रेंज में इसको लेना चाहिए या फिर नहीं? यहाँ पर आपको 20 से पच्चीस हजार डिस्काउंट मिल रहा है, तो परचेस करना चाहिए या फिर नहीं, ये सारी कंफ्यूजन हम दूर करेंगे। सो विदाउट टाइम वेस्ट के वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो इसमें हम बताएंगे कि आपको इस प्राइस रेंज में लेना चाहिए फिर नहीं लेना चाहिए, कब लेना चाहिए, उससे पहले इसकी कोई हम परफॉर्मेंस की जान लेते हैं। सो अगर हम इसकी कैमरे की बात करें तो ये कैमरे और डिस्प्ले के लेकर के बहुत ही ज्यादा फेमस है। सो ये दोनों क्वालिटी तो तीस हजार, पैंतीस हजार, चालीस हजार के रेंज में भी उतना ज्यादा बीट नहीं कर पाता है। यहाँ तक कि ये iphone 12 को टक्कर देता है। यानी टक्कर देने का मतलब ये है कि ना आईफोन इसे हरा पाता है ना ये आईफोन को हरा पाता है। जब किसी दो के बीच में लड़ाई होती है तो कोई एक हारता है, या फिर कभी ऐसा होता है कि कोई दोनों हारता ही नहीं है, एक मरतबा ये गिरा, एक मरतबा ये गिरा। तो वही कैमरे के परफॉर्मेंस में है चाहे डिस्प्ले के परफॉर्मेंस में iphone 12 को टक्कर देता है, ना 12 हरा पाता है ना ये उसको हरा पाता है। तो आखिर इतना परफॉर्मेंस तगड़ा है तो क्या इस प्राइस रेंज में खरीदना चाहिए फिर नहीं खरीदना चाहिए, ये भी कंफ्यूजन दूर करेंगे। और इसके अंदर जो आपको ट्रिपल जो कैमरा सेटअप मिलता है वो रियल कैमरा आपको 12 मेगापिक्सल का और आपको अल्ट्रा वाइड आपको 12 मेगापिक्सल का, टेलीफोटो लेंस। तो आखिर ये टेलीफोटो लेंस है क्या? तो टेली लेंस फोटो के लिए अगर आप कमेंट करते हैं तो टेलीफोटो लेंस के बारे में हम फुल डिटेल वीडियो बना देंगे। अभी मेरे चैनल पर रिसेंटली वीडियो अपलोड हुई है मेगापिक्सल को लेकर के, यानी आखिर बेवकूफ कैसे बनाते हैं फोन, 100 मेगापिक्सल, 200 मेगापिक्सल। अगर इस फोन में देखें तो सिर्फ 12 मेगापिक्सल का और आईफोन में देखें 12 मेगापिक्सल का, लेकिन इसे कोई हरा क्यों नहीं पाता है, यहाँ तक कि 200 मेगापिक्सल वाला फोन। तो आखिर ये चीज क्या कंफ्यूजन है, उसकी वीडियो डली हुई है, आप इस वीडियो को देख सकते हैं। तो अब आते हैं फोन के तरफ। S21 FE का डिस्प्ले सुपर एमोलेड डिस्प्ले है जो 2x के साथ आता है, सो बहुत ही ज्यादा बेस्ट है। इसके बैक पैनल की बात करें तो ये प्लास्टिक आता है और मैट फिनिश के साथ आता है, लेकिन जो इसका फ्रेम है वो मेटल है। यहाँ पर मेटल का फील है वो कोई और कहाँ दे सकता है। लेकिन अगर प्रीमियम के मामले में माना जाए, अगर हम iphone 12 से कंपैरिजन करें तो आपको बिल्ड क्वालिटी में आईफोन ही बेस्ट होगा, लेकिन अगर हम परफॉर्मेंस की बात करें वो भी आईफोन ही ले जाएगा। लेकिन हाँ, बहुत सारे चीजें हैं आईफोन नहीं देता है, यानी अगर आईफोन लेते हैं उसके साथ आपको बहुत सारा प्रॉब्लम फेस करने को मिलेगा, सिक्योरिटी भर भर के मिलता है। तो अगर आप एंड्रॉयड यूजर हैं, आप मल्टीपल आप कस्टमाइज करना चाहते हैं तो वो आईफोन में आप नहीं कर सकते हैं, लेकिन सैमसंग में धड़ल्ले से कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर हम देखें कस्टमाइजेशन को लेकर के, तो अगर आप ज्यादा कस्टमाइज करना पसंद करते हैं तो आप सैमसंग की तरफ जा सकते हैं। सैमसंग S20 FE का एक और हम बात करें तो सबसे बेस्ट बात यह है कि इसमें आपको 15 वाट का वायरलेस चार्जर मिलता है प्लस रिवर्स चार्जर। इसके अंदर बहुत ही ज्यादा आपको यहाँ पर दे देता है।
क्योंकि इस प्राइस रेंज के हिसाब से कोई भी फोन आपको वायरलेस चार्जर सपोर्ट नहीं करता है। अगर कोई करता भी है, जैसे कि मोटोरोला का है एज फोर्टी, तो वो रिवर्स वायरलेस चार्जर नहीं देता है, लेकिन सैमसंग तो देता है ना। तो ये एक चीज इसमें मिल जाती है। और अगर हम बात करें इसमें डबल स्पीकर मिलता है, ये भी एक अलग है। तो इतना परफॉर्मेंस होने के बावजूद इसे हम बत्तीस या तैंतीस हजार में परचेस कर सकते हैं या फिर नहीं, ये कंक्लूजन जरूर निकल रहा होगा। लेकिन मैं यहाँ पर बोलूंगा कि अभी आपको यहाँ पर वेट करना चाहिए। आखिर ऐसा क्यों, इतना भारी डिस्काउंट मिल रहा है फिर भी वेट, ये तो मुझसे नहीं होगा। हालांकि मुझसे भी नहीं हो रहा है, लेकिन किसी तरीके से सब्र तो करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपको मनी सेविंग करना है तो का जो डिस्काउंट आया था वो प्राइस घट के सत्ताईस से अट्ठाईस हजार के बीच आ गया था। तो इतना प्राइस घटने के बाद हम तैंतीस हजार क्यों लें, पाँच से छह हजार एक्स्ट्रा क्यों दें। इसका जो सेलिंग था वो बहुत ही पीक पर चल गया था, इसकी वजह से इसका भी प्राइस बढ़ गया है। अगर आप दो से तीन महीना और इंतजार कर लेते हैं तो आपको थर्टी थाउजेंड से नीचे मिल सकता है। तो यही कंक्लूजन आखिर हमको दे रहा है कि ये फोन थर्टी थाउजेंड के नीचे आ सकता है, यानी तीस हजार के नीचे आ सकता है। तो फिर तीस हजार के ऊपर हम क्यों परचेस करें। तो यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर सकते हैं, ये फोन जरूर आपको तीस हजार के अंदर मिलेगा। सो वही वेट में हम लगे हुए हैं। अगर आपको कोई भी फोन के लिए इंफॉर्मेशन चाहिए कमेंट सेक्शन में नाम बता सकते हैं, उसके बारे में भी वीडियो बना देंगे। अगर हम इस भी प्राइस रेंज के हिसाब से देखें तो तैंतीस हजार और बत्तीस हजार के अंदर में अभी ऐसा कोई फोन नहीं है जो Samsung S twenty one F E को बीट कर जाए। तो यहाँ पर अभी कोई फोन ऐसा नहीं है। लेकिन हाँ, एक चीज बोलेंगे कि आपको अगर अभी परचेस करना है तो आप कर सकते हैं, लेकिन आपको मनी सेविंग करना है, अगर आपका पैसा ज्यादा प्यारा है, अगर उसे बचाना चाहते हैं तो थोड़ा सा इंतजार कर सकते हैं। अगर आप कुछ ज्यादा ही हेल्प कर देते हैं तो जल्दी फोन आ जाएगा, क्योंकि जिस तरीके से मेरे चैनल का ग्रोथ है उस हिसाब से तो मेरा साल लग जाएगा लाने में। जिस तरीके से मेरा चैनल स्लो है उससे फास्ट तो अभी भी नोकिया है। सो इस फोन का अनबॉक्सिंग देखना है तो तेजी से वीडियो को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। सो मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।